जादूई दिब्बा एक बार की बात है, एक छोटे से गाव में एलेक्स नाम का एक लड़का रहता था, वह एक जिग्यासू और साहसी लड़का था, और उसे अपने घर के पास के जंगलों में घूमना फिरना बहुत पसंद था. एक दिन, जब एलेक्स जंगलों में घूम रहा था, तो उसे एक रहस्यमाई दिब्बा मिला, यह पुराना और घिसा हुआ था, और उस पर अजीब निशान बने हुए थे, एलेक्स ने पहले कभी ऐसा कुछ नहीं देखा था, उसने दिब्बा उठाया और उसे करीब से एलेक्स ने दिब्बे को अपने साथ घर ले जाने का फैसला किया, उसने इसे अपने माता-पिता को दिखाया, लेकिन वे भी नहीं जानते थे कि यहाँ क्या है, उन्होंने उसे इसके साथ सामधान रहने और इसे बलपूर्वक खोलने की कोशिश न करने के लिए कहा, एलेक्स ने दिब्बे को अपने बेड्रूम में रखा, वह हर दिन इसे देखता और सोचता कि उसके अंदर क्या है, एक रात उसने एक सपना देखा, उसके सपने में एक बुढ़े आदमी उसे दिखाई दिया, एलेक्स बुढ़े आदमी ने कहा, दिब्बे में एक शक्तिशाली जादू है, यहां आपकी कोई भी इच्छा पूरी कर सकता है, लेकिन सामधान रहें, क्योंकि बड़ी शक्ती के साथ बड़ी जिम्मेदारी आती है, जादू का बुद्धिमानी से उप्योग करें, और इ जिपा दिया, उसने कसम खाई कि वह जादू का उप्योग केवल तभी करेगा, जब यहां नितांद आवशक हो, एक दिन, एलेक्स के गाव पर डाकों ने हमला किया, ग्रामेनों की संख्या कम थी और वे मात खा रहे थे, एलेक्स जानता था कि उसे अपने लोगों को बचा किया जाए और उसका गाव सुरक्षित हो, जैसे ही एलेक्स ने अपनी इच्छा की, गाव में एक तेज हवा चलने लगी, दाकों अंजान थे और बिखर गए, ग्रामेन उन्हें आसानी से हरा पाए, एलेक्स ने अपने गाव को बचा लिया था, लेकिन वह जानता था कि उ उसने इसे बहुत कम इस्तिमाल किया, और केवल तभी जब दूसरों की मदद करना आवशक हो, एलेक्स ने एक लंबा और सुखी जीवन जिया, उसने जादू का उप्योग जरूरतमन लोगों की मदद करने और दुन्या को एक बहतर जगा बनाने के लिए किया, वह हमेशा बोड़े आतमी की जेतावनी को याद रखता था, और उसने कभी भी शक्ति को अपने भरष्ट नहीं होने दिया, सीख बड़ी शक्ति के साथ बड़ी जिन्मेदारी आती है, अपने शक्ति का बुद्धिमानी से उप्योग करे और इसे अपने भरष्ट नहोने दे, वर्ल्स नेचर के प्रिय दर्शको, यह कहानी देखने के लिए धन्यवाद, हमें उम्मीद है कि आपको यह कहानी पसंद आई, यदि आपको यह पसंद आया, तो कृप्या इसे लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करे ताकि आप भविश्य की कोई भी कहानी न चुके, विडियो का आनन ले, देखने के लिए फिर से धन्यवाद, अलविदा,